नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हम आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज एक ट्वीट बहुत हो रहा है, आज एक पिक है वो बहुत वायरल हो रही है और बच्चे जो हैं, जो अभ्यर्थी हैं, जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बाद से इंतज़ार कर रहे हैं नई शिक्षक भर्ती का, वो आज योगी जी को ट्वीट कर रहे हैं, उनको टैग कर रहे हैं और उनसे एक चीज़ का आकलन करा रहे हैं कि क्या था आपके समय की भर्तियों का माहौल और क्या रहा आपके पहले अखिलेश जी के भर्तियों का माहौल। तो देख लेते हैं योगी जी VS अखिलेश जी दोनों के बीच में संग्राम क्या रहा और कौन जीता है उस संग्राम में और ट्वीट बच्चे क्या कर रहे हैं वो भी मैं बताता हूँ। तो ये आप लोगों के लिए जानना भी बहुत ज़रूरी है। तो फटाफट देखते हैं योगी जी VS अखिलेश जी। तो पहले देख लेते हैं अखिलेश जी के काल में क्या रही थी भर्तियों की स्थिति। तो यहाँ पर हम केवल शिक्षक भर्ती की ही बात करने वाले हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे शिक्षकों की बात है, एसएससी पीएससी पुलिस भर्ती की हम बात नहीं करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर कि नवंबर 2011 में बहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, वैसे तो बहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मायावती जी के टाइम पे थी, बट जो कंप्लीट हुई थी वो आके अखिलेश जी के टाइम पर, और बल्कि अभी भी वो चल ही रही है। तो हम बहत्तर हज़ार को अगर हम निगलेक्ट भी कर दें कि चलिए ये बीच का मामला है, तो हम बहत्तर हज़ार को हटा देते हैं। अक्टूबर 2012 में उन्होंने सत्तान सत्तानवे नौ हज़ार सात सौ सत्तर इतनी वैकेंसी निकाली थी 2012 में। अगले ही साल 13 में एक भर्ती आई थी जो कि है दस आठ सौ की, देख सकते हैं आपके सामने है। उसके बाद 2013 के अगस्त में ही उन्होंने एक विज्ञान गणित की सहायक अध्यापक भर्ती निकाली थी, जो कि वैसे तो जूनियर में गई थी, प्योर प्राइमरी में वो लोग नहीं आए थे, लेकिन लमसम हम मान लेते हैं कि ये रहे तीस हज़ार पद, उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस विज्ञान गणित के पद थे। तो इसमें शायद बीएड वालों को आ, लिया गया था। फिर अगस्त तेरह में ही एक उन्होंने उर्दू शिक्षक भर्ती निकाली थी। इसको हम इंक्लूड इसलिए नहीं करने वाले क्योंकि ये प्योरली उर्दू शिक्षक थे, इसमें उर्दू की डिग्री चाहिए, तो हम नॉर्मल बात करेंगे, हम इनकी बात नहीं करेंगे। अक्टूबर तेरह में ही फिर से उन्होंने एक दस हज़ार की सहायक शिक्षक भर्ती निकाली थी, जो कि एक बड़ी बात है। देखिए आप ये देख सकते हैं कि समय काल आप देखना है आपको कि कितनी जल्दी भर्ती थी। फिर चौदह में फिर से एक पंद्रह हज़ार शिक्षक भर्ती थी। अब देखिए बाद में हम बात करें कि इन भर्ती का हुआ क्या था। उसके बाद आप देख सकते हैं कि पैंतीस सौ की एक उर्दू शिक्षक भर्ती आई थी, इसको हम हटा सहारा हटा रहे हैं। सोलह में एक सोलह हज़ार चार सौ अड़तालीस है, लेकिन हम इसको सोलह हज़ार पाँच सौ मान लेते हैं कि सोलह पाँच सौ की भर्ती निकाली थी।
उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि दिसंबर 16 में एक भर्ती और आई थी बारह चार सौ साठ, बारह चार सौ साठ की भर्ती आई थी, इसको भी हम ले लेते हैं। और उसके बाद हम ले लेते हैं हमारे चार हज़ार की उर्दू भर्ती, जिसको हम अभी नहीं लेने वाले क्योंकि ये भी प्योरली उर्दू भर्ती ही थी। तो अगर हम इन सभी भर्तियों को जोड़ दें, बहत्तर हज़ार को हटाकर और उर्दू शिक्षक भर्ती को हटाकर, तो जो आंकड़ा है वो लगभग लगभग आने वाला है आपके पास, वो आने वाला है करीब एक लाख चार हज़ार पाँच सौ तीस। मतलब हम एक ग्रॉस मान के चलें तो करीब एक लाख पाँच हज़ार शिक्षक भर्ती अखिलेश जी के टाइम पे निकाली गई थी। और ये कब, जब हम बहत्तर हज़ार को और उर्दू शिक्षक भर्ती को हटा दे रहे हैं, अगर हम बहत्तर हज़ार को जोड़ देंगे तो ये आंकड़ा करीब करीब आपका एक लाख पचहत्तर हज़ार के आसपास पहुंचने वाला है, ठीक है, उससे भी प्लस होने वाला है। लेकिन एक्चुअल में बहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मायावती जी के टाइम पर थी, पूरी कब हो रही है उस समय मतलब नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं योगी जी की। तो योगी जी के काल में दो भर्तियां निकली हैं जो कि आपकी टीचर सहायक अध्यापक की, मतलब हम बेसिक की बात करें यहाँ पर, तो एक भर्ती आई है जो कि है अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती और एक है आपके पास उनहत्तर हज़ार की भर्ती। मतलब इन दोनों को भी अगर हम जोड़ लेते हैं कि उनहत्तर हज़ार और हम अगर अठहत्तर पाँच सौ, अड़सठ पाँच सौ भी जोड़ लेते हैं तो लमसम लमसम आप सत्तर सत्तर मतलब करीब करीब आप कह सकते हैं कि एक लाख चालीस हज़ार के आसपास की वो भर्ती आपके पास है। तो अगर हम ओवरऑल नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पर योगी जी आगे हैं। योगी जी ने निकाली है टोटल करीब करीब डेढ़ लाख के आसपास और अखिलेश जी के टाइम पे लगभग लगभग हम उसको ग्रॉस मान के एक लाख दस हज़ार ही मान लें तो करीब करीब तीस हज़ार सीट्स का फेर है दोनों योगी जी और अखिलेश जी के टाइम पर। अब बात करते हैं पहली कि अखिलेश जी के टाइम पर ये जितनी भी भर्तियां हैं भाई, ये सभी भर्तियां बहुत लंबी अटकी। बारह हज़ार चार सौ साठ का तो मुद्दा आज तक चल रहा है जो कि दो हज़ार सोलह की भर्ती है, वो कंप्लीट नहीं हो पाई। और इसी तरीके से अगर हम बाकी भर्तियों की बात करें, चाहे वो कोई भर्ती रही हो, सोलह हज़ार चार सौ अड़तालीस और बारह चार सौ साठ में तो बहुत बड़ा केस चला था। तो ये जो भर्तियां हैं हाँ डेफिनेटली अटकी बहुत हैं, लेकिन अंततः जाके उनको नियुक्ति पत्र मिला है। इसी तरीके से अगर हम योगी जी की बात करें तो अड़सठ पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार की बात करें तो हाँ अड़सठ पाँच सौ भले ही छः महीने में अटक के, सात महीने में अटक के कंप्लीट हो गई थी, लेकिन उनहत्तर हज़ार को भी लगभग लगभग पौने दो साल के आसपास इन्होंने झुला लिया था। तो हम इस दो इस दोनों कंपैरिजन की अगर हम बात करें कि क्या इसकी हम बात करें कि इसमें कौन जीतेगा, तो देखिए हाँ हम एक बात कहने वाले हैं कि टोटल नंबर ऑफ भर्ती कितनी आई, तो इसमें हम जो जीत देने वाले हैं वो योगी जी को देने वाले हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास करीब तीस हज़ार सीट्स का आंकड़ा ज़्यादा है।
हम बात करते हैं फंसने पर कि किसने भर्ती फंसाई, तो देखो हम भाई इसमें ड्रॉ रखेंगे क्योंकि फंसा ये भी रहे हैं, फंसा ये भी रहे हैं, बस समय का जो अवधि है वो कहीं ज़्यादा तो कहीं कम है, तो दोनों में अंतर है। अब अगली बात ये कर लेते हैं कि ये जो भर्तियां आई ये किस हिसाब से आई। तो देखिए सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे लगी, जिसमें मैं फुल ऑन जो पॉइंट्स दूंगा वो मैं अखिलेश जी को देने वाला हूं कि देखिए आप समय देखिए, देखिए ग्यारह में भी आई, बारह में भी आई, तेरह में भी आई, तेरह में तो तीन तीन बार आ गई, फिर चार बार भी आ गई, चलिए उसके चौदह में भी आई, पंद्रह में भी आई, सोलह में भी आई, जो कि बहुत अच्छी बात है। हर साल भर्ती आने में भले ही आप दस दस बारह बारह हज़ार की भर्ती निकालिए, लेकिन बच्चों को तैयारी करने का कंटिन्यूशन में जब मौका मिलता है तो इससे बहुत सी चीज़ें चलती हैं, चाहे कोचिंग्स हो चाहे कॉलेजेस हो, सब में एक क्या होती है, एक खुशी की बात रहती है, एक लहर होती है, एक एक्टिवनेस होती है कि हाँ भाई अगले साल फिर भर्ती है, चलिए इसमें नहीं तो अगली बार। तो एक ये अच्छी चीज़ होती है जो कि अखिलेश जी ने मेंटेन करी थी कि हर साल हर बैच को एक भर्ती मिल रही थी। हाँ, हालांकि बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर कोई एग्ज़ाम नहीं होते थे, सीधे बीटीसी और जो मतलब बीएड तो था ही नहीं, सीधे बीटीसी करके आपको अपनी मेरिट के हिसाब से जॉब मिल जाती थी और योगी जी ने यहाँ पे पेपर करवाया है। तो इस चीज़ में मैं पॉइंट देने वाला हूँ अखिलेश जी को। क्या पॉइंट देने वाला हूँ कि कंटिन्यूएशन में इन्होंने भर्तियां निकाली हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है किसी भी एस्पिरेंट के लिए। अब देखें एक तरीके से योगी जी और अखिलेश जी में तो एक चीज़ आपको ध्यान रखने वाली है और वो ये है कि अंत क्या रहा। देखिए भर्ती आपकी राइट टाइम आना एक अच्छी चीज़ है, नंबर ऑफ वैकेंसीज ज़्यादा होना ये दूसरी अच्छी चीज़ है, और तीसरी चीज़ है उसमें सुचिता क्या रही, मतलब उसमें क्या रहा जल्दी क्लियर होने का, तो वो भी देखें तो हम लगभग लगभग बराबर ही है, कोई बहुत ज़्यादा अंतर उन दोनों में हमको देखने के लिए नहीं मिला। लेकिन यहाँ पर बात फंसती है टोटल पॉइंट्स क्या बने, तो आप देखेंगे कि एक पॉइंट इनके पास भी आ रहा है और एक पॉइंट इनके पास भी आ रहा है, तो ना तो कोई बहुत अच्छा निकला और ना तो कोई बहुत ख़राब। लेकिन अगर हम बात करें तो मैं एक जगह अखिलेश जी को पॉइंट ज़्यादा दे सकता हूँ, और वो बात यहाँ पर ये थी कि इन्होंने हर साल भर्ती निकाली। लेकिन अगर बात हम करते हैं कि वो किस हिसाब से भर्तियाँ हो रही थी, तो मैं उसमें योगी जी को पॉइंट देना चाहूँगा, क्योंकि हर प्रकार के बच्चों को मौका भी दिया गया और सबसे बड़ी बात सिर्फ मेरिट पे बेस्ड ना होकर आपकी मेहनत पर आपको जॉब मिलती है, जो कि एक सबसे अच्छी बड़ी चीज़ होती है। तो योगी जी को ट्वीट ज़रूर करिए, उनको ये बातें ज़रूर याद दिलाइए कि भले ही आपकी सेल आपने वैकेंसीज ज़्यादा निकाली हैं लेकिन कंटिन्यूएशन में नहीं निकाली। हाँ, अगर एक भर्ती पचास हज़ार जिसके आने के 99% चांसेस हैं वो आती है, तो यहाँ पर टोटली टोटली योगी जी जो हैं वो क्या कर जाएंगे आपके, वो कर जाएंगे नंबर एक पर चले जाएंगे, क्योंकि ये बात तो बहुत अच्छी हो जाएगी। तो देखते हैं क्या करते हैं इस ट्वीट के बाद योगी जी को क्या लगता है, जब उनको ये चीज़ बताई जाएंगी तो शायद उनको भी कुछ समझ में आए और बच्चों का माहौल भी उनको दिखे। देखते हैं क्या होता है आगे। आप भी हैं, हम भी हैं, तो दोनों लोग मिलके देखेंगे और देखते हैं अगली शिक्षक भर्ती का क्या होता है। लास्ट तक आपने वीडियो देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पेपर जो मैंने कराया था वो आज एंड कर दूंगा, जल्दी से उसको ख़त्म कर लीजिए, फिर देखते हैं कल क्या रहता है रिजल्ट और कितने आते हैं आपके marks. Thank you and have a great good night.